एक बार फिर से स्वागते हैं आपका हिमाचल डाइरी के अंग में हमेरपूर में गंटंत्र दिवस के अफसर पर मिनी मेराथन का आयोजिन किया जा रहा है जिसमें NCC कैडट्स और स्कूली बच्चे भाग लेंगे यह मेराथन सुबह साड़े आप बजे शुरू हो जाएगी यह जानकारी उपायुक्त मदन चुहान ने दे गंटंत्र दिवस के अफसर पर NCC कैडट्स और स्कूली के बच्चों के लिए मिनी मेराथन का आयोजिन किया जा रहा है उन्होंने बताय कि मिनी मेराथन लड़कें के लिए 4 किलोमेटर और लड़कों के लिए 5 किलोमेटर की होगी जो बाई-पास सड़क पक्का फ्रों से प्रातर साड़े 8 बजे आरंभ होगी उन्होंने बताया कि मेराथन विजेता को राजकिय वरिष्ट मादेमिक पार्शाला में मनाय जा रहे है जिलास्तरिय गंतंत्र दिवस समारुहु में पुरुसकार देकर सम्मानित किया जाएगा 26 जनवरी 2017 को नई दिली में आयोजित गंतंत्र दिवस समारुहु के अफसर पर हिमाचल प्रदेश की जांकी प्रदर्शित की जाएगी गंतंत्र समारुहु में तीन साल बाद प्रदेश की जांकी प्रदर्शित हो रही है गंतंत्र समारुहु में प्रदेश की जांकी तीन साल बाद प्रदर्शित हो रही है इस वर्ष हिमाचल प्रदेश की जांकी में राज्य की अदभुत पारंपरिक हस्तकला चंबा रुमाल को प्रस्तुत किया जा रहा है जांकी के अगर भाग में चम्बा रुमाल पर कसीदा कारी करती एक महिला की सुंदर प्रतिमा दिखाई गई है जबकि मध्य भाग में कृष्ण वराधा को गोपियों के साथ रास लिला नृत्य करते हुए दर्शाय गया है इसी भाग में चम्बा की महिलाएं रुमाल पर कसीदा करते हुए भी दिखाई गई है चम्बा रुमाल हस्त कला 28 श्ताबदी के उत्तरार्ध में हिमाचर्फ देश के चम्बा में विक्सित हुई पहाडी कला का उत्कृष्ट उधारन है इस पारंपरिक लोक कला में रेश्मी धागे से बुने साटन के कपड़े पर दोहरे टांकों से दोनों तरफ एक समान कढ़ाई की जाती है चम्बा रुमाल पर समान्यत रासलिला, अश्त नाईका और प्राचीन पौरानिक गाथाओं वद्रिशों को उकेरा जाता है चम्बा रुमाल के सरक्षन के लिए इसे बौधिक संपता अधिकार समझोता 2007 के तहट पंजुकृत क्या गया है कला भाशा इवं संस्कृति विभाग की निदेशक शशी ठाकुर जो प्रस्तूती के अनुश्रवन के लिए इन दिनों दिल्ली में है ने बताया कि 29 और 30 जनवरी 2017 को भारत पर्वपर नई दिल्ली में आयोजित कारिक्रव में सिर्मोर जिला का संस्कृतिक दल भी भाग ले रहा है उन्होंने कहा कि कला भाशा संस्कृति विभाग की सचिव अनुवाथा ठाकुर के अथक प्रयासों की बदौलत राश्ट्रिय स्तरिय गणतंतर दिवस के अफसर पर हिमाचर प्रदेश की जांकी का प्रदर्शन सोनिशित हो पाया है जो हिमाचर प्रदेश के लिए निगम शिमला ने शिमला स्मार्ट सिटी मिशिन शिरू कर दिया है जो 24 मार्च तक चलेगा और 31 मार्च को रिपोर्ट केंदर को सौप दी जाएगी नगर निगम के बहपोर ने कहा कि शिमला अपने आप में सपनों का शहर है जो स्मार्ट शहर के लिए अपनी पात्रता पूरी करता है जिसके लिए सभी को एक जुट होकर प्रयास करना होगा जिसके लिए 5 जनवरी से लेकर 24 मार्च तक फेस्बुक ऑनलाइन एवं मैनिल रूप से बिजली पानी सिवरेज सहित 15 समस्याओं को लेकर शिमला के लोगों की फीडबैक ली जाएगी जिसको लेकर नगर निगम ने शिमला की कई संस्थाओं के साथ मिलकर घर घर जाकर मुहिम शिरू करती है इसे 31 मार्च को केंद्र को भेज दिया जाएगा उन्होंने कहा कि शिमला को स्मार्ट बनाने के लिए इसमें आम लोगों की भागेदारी जरूरी है आज जैसा कि आपको मालूम है पिशली पांच जनुरी से लेकर नगर निगम शिमला जो है विभिन सेक्शन्स जो इस शेर के नागरिकों के हैं उसके सुझाव जो है ले रहा हमने दस तारीक से लेकर जो है विभिन हमारे जो रेजिजेंट वेल बेस अस्योशेशन्स है यह हमारे विधायक यहां पर है जो शिमला नगर निगम के प्रिदी के अंतरगत जो चुनेगे हैं उनको और विभिन कॉर्पेशन्स और बोर्ट के जो चेर्मेन और वाइस चेर्मेन है उनको और यहां पर जो जिला परिशत के सदस्य है और जिला परिशत की चेर्मेन है उनको जो है आज स्मार्ट siT के सुजावों के लिए अम अद्रित किया था तो इसमें काफी चर्चा के बाद जो है काफी बहुमूले जो लिए जो सुजाव हैं वो आए हैं और हमारे अधिकारियों ने स्मार्ट siT की प्रपोजल कैसे बढ़नी है वो भी जो है या आंपर एक प्रे को जो है बनाना चाहती है तो इसलिए आप जो हर स्तर पर नगर निगम जो कारे कर रहा है आप जो है इसमें भागिदारी करें नगर निगम शिमला डेड़ लाख लोगों की फीडबेक लेने के लिए मुहिम तेज किये हुए है लोग 15 मूल भूत सुविधाओं पर अपने सुझाव दे रही है जिसके तहत शिमला के भाजपा विधायक एवं कुसुम्टी के कॉंग्रेसी विधायक ने भी नगर निगम क अपने अपने सुझाव दिये हैं के लिए सेजेशन्स पब्लिक के भी चाहिए और हमारे भी चाहिए इसमें इसके लिए मीटिंग थी जिसमें हमने सेजेशन्स दी है जो एक मुख्य कारण है दुरगटनाओ का कि अंडर ग्राउंड केबलिंग पूरे शेर में होनी चाहिए क्योंकि कोई प्राकृतिक प्राउम के भी आज वेल एज इंटरनेट की तारें डलती है आए दिन प्राइविट कंपनीज जैसी मेटल होती है रूड वैसी कोदना शुरू कर देती है वो बंद हो और उसके लिए डकेट्स जो है हर एक सडक पर लगें यह शिमला स्मार्ट सिटी बने हम वी करते थे कि यह पहले राउन में होगा लेकिन उस समय यह दिभनकारणों से नहीं हुआ अब टोटल जो एक सो नौ सिटी स्मार्ट सिटी में आनी हैं उनमें कंपेटिशन के लिए शिमला भी एक सिटी है और टोटल लगभग 49 सिटी इस में पार्टिस्पेट कर रही है जिसमें से 20 सिलेक्ट होनी है शिमला एक अलग प्रकार की सिटी है हिल स्टेशन है यह हिंदुस्तान का अंग्रेजों की राजधानी रही है इसका जो एट्मॉसफेर है वो लंदन से मिलता जूलता है और यहां की जो प्रॉनी हरीडिट्री बिल्डिंज थी वो भी लंदन के अर्किट्रेक्टर के अधार पर बनी थी तेकिंदुर भाग्या वश अधिकांश बिल्डिंज जो है उसमें से जल गई है तो हमारा पहला तो इसमें जो है वो सुझाव मेरा यह है कि शिमला में सबसे बड़ी ज़ूरत जो है वो इंफ्र बिल्डार शब्दों से पाकिस्तान की धरती हिला चुके कॉंस्टेबल मनोज ठाकूर अब मिशिन तिरंगा के वीडियो में एक पुलिस अधिकारी के किरदार में नजर आ रही है जुनूनी देशभक्त मनोज एक अच्छे कलाकार भी है कॉंस्टेबल मनोज ने चुट्ट तिरंगा मेरे खून में है तिरंगा मेरे जुनून में है मेरे वतन को आखे मत दिखाना नोच लूँगा क्योंकि तिरंगा मेरे सुकून में है फेराना है तिरंगा फैराया धाती रंगा परशट की लाडाई में अब्दुल्हमीत हीरो का ताना पढ़ाई ने दुसमन की हिम्मत देखो का तरंबे भिवार किया भैरो सिंग चादु पुरी दे दुसमन का संघार किया करगिल में जोस दिखाया सर पे बस खत लाना कुसमन काकून बहाया संजय विक्रम पका।